बच्चों अब हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड को, एक्सरसाइज 8.1। देखो क्वेश्चन क्या है कि if the diagonals of a parallelogram are equal then show that it is a rectangle. भाई अब ये कह रहे हैं कि अगर आपको एक पैरेललोग्राम दे दिया जाए और साथ में क्या बोल दिया जाए कि इसके जो डायगोनल्स है ए सी डायगोनल बी डी, ठीक है, ये दो डायगोनल क्या है आपस में इक्वल बोल दिए जाए, देन आपको ये प्रूव करना है कि ये पैरेललोग्राम अब क्या बन गया, एक रेक्टेंगल। तो हमने जितनी भी पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज या थ्योरम्स करी थी, क्या हमने कहीं पे भी कुछ एंगल से रिलेटेड ये चीज़ पढ़ी थी कि उसका क्या हो, एंगल 90 डिग्री होते हैं? नहीं। Types of types of quadrilateral के अंदर हमने देखा था कि एक पैरेललोग्राम कैसे रेक्टेंगल बनता है, जब उसकी अपोजिट साइड्स क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है, एंड एक एंगल, सिर्फ एक एंगल की बात की थी हमने वहां पे, क्या हो, 90 डिग्री हो, तो हम क्या कह देंगे कि भाई ये एक रेक्टेंगल है। तो पैरेललोग्राम के अंदर हमने ये चीज तो देख ली है कि भाई ये साइड इसके इक्वल होती है और ये साइड इसके इक्वल होती है, ये तो हम कर चुके हैं, है ना, ठीक है जी। तो हमें इसको तो प्रूव करने की जरूरत नहीं है, जो चीज हम ऑलरेडी थ्योरम्स में कर चुके हैं, पकड़ लो उनको। चीज क्या रह गई कि मैं कोई भी angle A B C D इनमें तो कोई भी एंगल ये प्रूव कर दूं 90 डिग्री है, तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, रेक्टेंगल। ठीक है, चलो तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब आ जाइए। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं अपना गिवन लिख लेता हूँ कि हमें गिवन क्या है। देखिए हमें गिवन है इसके अंदर कि एक ए बी सी डी क्या है बच्चों, एक पैरेललोग्राम है, ठीक है जी, जिसके अंदर हमारे पास क्या है, A B equal to C D and A D equal to B C, साथ साथ पैरेलल भी है और पैरेललोग्राम तो हो ही गया, ठीक है जी, ये चीज हमने ले ली है। देन वो क्या कह रहा है, इसके जो डायगोनल्स है वो भी इक्वल है, ठीक है, वो भी लिखो साथ में कि ए सी डायगोनल्स ऐसे लिख लीजिए, diagonals A C equal to diagonal हमारे पास बी डी के इक्वल है। ओके चलिए, तो अब हमें बच्चों क्या शो करना है कि ये A B C D is a rectangle, या मैं उसको दूसरे सेंस में क्या कहूं कि any angle, any angle equal to 90 degree, which implies क्या शो करता है कि जो हमारे पास ए बी सी डी है वो क्या हो जाएगा बच्चों, एक rectangle. A B C D is a rectangle.
हो जाएगा नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। चलो तो अब हम इसको पकड़ते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं यहाँ पे। तो मेरे पास देखो प्रूफ कैसे लेंगे हम, इस प्रूफ के अंदर हम कौन से ट्रायंगल कंसीडर करने वाले हैं। यहाँ पे हम कंसीडर करेंगे कि जिसके अंदर हमारे सारे डायगोनल्स आ जाए। तो सबसे पहले ट्रायंगल लूंगा मैं डी ए बी, ठीक है जी, डायगोनल आ जाएंगे ना इसके अंदर, ये वाले आ जाइए कि in triangle A D B and दूसरा मेरा डायगोनल किसके अंदर है, ए सी बी वाले में, ठीक है जी, in triangle A C B. Okay, इस ट्रायंगल के अंदर अगर मैं इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूं तो मेरी काफी चीजें निकल जाएगी। देखिए कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कैसे करेंगे, ए डी ट्रायंगल ये वाला है मेरे पास, ठीक है जी, A D equal to C B होगा बच्चों, क्यों नहीं होगा, कैसे होगा, opposite sides of parallelogram are equal, ठीक है जी। दूसरी चीज देखो हमने क्या लिया है, एक ये वाला लिया तो उसके अंदर A B, A B common है, ठीक है जी, दो चीजें मिल गई, ठीक है। उसके बाद देखो आपके पास ये ट्रायंगल है और हमारे पास ये जो डायगोनल्स है वो गिवन है, तो हमारे पास एस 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 रूल से हम क्या कह देंगे, ये ट्रायंगल जो है हमारे कॉन्ग्रुएंट है। चलो कर लेते हैं इसको। अब मैं वो जो चीज बताई है वो लिख रहा हूँ कि एडी की एडीबी के अंदर हमारे पास देखिए एडी, हाँ जी, AD equal to B C, okay. Then दूसरी आप ले लो डायगोनल वाली, डायगोनल हमारे पास ए सी, ठीक है, किसके इक्वल है ए सी, इस ट्रायंगल की बात करें तो बी डी आएगा, सॉरी जो सा ट्रायंगल जिस सीक्वेंस में लिया वही लिखना प्लीज। हमारे पास बी डी आएगा, diagonal B D equal to diagonal हमारे पास ए सी हो गया, ठीक है, एक साइड ये होगी, एक साइड ये होगी। दूसरी क्या चीज है हमारे पास जो मैंने बताया, ए बी क्या है बच्चों इसके अंदर कॉमन है, हाँ जी ले लीजिए, ए बी कॉमन हो गया। और ये क्या चीज थी आपके पास, गिवन, तीन चीजें आ गई। अब इन तीन चीजों में एस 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 लग गया, ठीक है जी। तो हम क्या बोलेंगे कि therefore triangle A D B congruent हो गए ट्रायंगल ए सी बी के, किस वजह से, एस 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 रूल की वजह से। ओके, अगर ये कॉन्ग्रुएंट है तो हम क्या कहेंगे इसके अंदर कि हमारे पास ये जो एंगल है, इस ट्रायंगल का एंगल ए और इस ट्रायंगल का एंगल बी क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। भाई angle A equal to angle B हो जाएगा। क्यों भाई, सीपीसीटी C P C T क्या होती है? C P C T corresponding part of congruent triangles. ठीक है जी, angle A equal to angle B आ गया। ठीक है, अब हम अपनी दूसरी चीज इसके अंदर स्टार्ट करेंगे जो है वो ये है कि हमारे पास angle A plus angle B, okay, ये किसके इक्वल है बच्चों? 180 डिग्री के। क्यों है? को इंटीरियर एंगल। आपको मैं लाइन बताता हूं, सिर्फ वो उसको फोकस करना। D A B C, D A B C, सिर्फ इसको फोकस करो, इस तीन लाइन को जो ऐसे बनी हुई है, ठीक है, डी ए बी सी, इस फिगर को इमेजिन करो। इसमें से मैं कह रहा हूं ये एंगल और ये एंगल का सम, ठीक है, इस एंगल और इस एंगल का सम 180 डिग्री है। क्यों? देखो ये दो पैरेलल लाइन, ए बी क्या है? ट्रांसवर्सल, ठीक है, इसको अगर आप ऐसे इमेजिन करो, ये आगे ऐसे पैरेलल बड़ी होती तो ए बी क्या है बच्चों? एक ट्रांसवर्सल, एंड ट्रांसवर्सल के बच्चों ये क्या हो गए? इंटीरियर एंगल, और interior angle on the same side, यानी कि हमारे क्या है? को इंटीरियर एंगल्स हो गए, जिसकी वजह से क्या हुआ? को इंटीरियर एंगल सम, ठीक है, को इंटीरियर एंगल का सम का क्या होता है हमारे पास? 180 डिग्री। को इंटीरियर एंगल है और उनका सम क्या होता है? 180 डिग्री। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास एंगल ए प्लस बी क्या आ गया? 180 डिग्री। ठीक है जी, अब देखो आगे, अब मैं यहाँ से कह सकता हूँ, देखो इक्वेशन वन से मैं क्या कह सकता हूँ कि angle A plus angle A equal to 180 degree, angle B की जगह मैंने एंगल ए रख दिया, इक्वल है तो ठीक है जी, अपना रीजन लिख लीजिएगा। अब देखो यहाँ पे इसका ट्वाइस हो जाएगा एंगल ए का, which is equal to 180 degree, and angle A equal to 180 divided by 2 which is equal to 90 degree. तो मैंने एंगल ए, ठीक है, इक्वल टू 90 डिग्री, देयरफॉर मैं क्या कह सकता हूं, angle B equal to 90 degree, है ना। तो एंगल ए भी 90 डिग्री है और बी भी, मुझे तो एक ही प्रूव करना था, कर दिया, जिसकी वजह से मैं क्या कह सकता हूं कि therefore A B C D is a rectangle. Okay, opposite sides equal थी एंड साथ ही साथ पैरेलल थी। पहली चीज, ये वाली चीज इसके पैरेलल इक्वल थी, ये वाली चीज इसके पैरेलल इक्वल थी। रेक्टेंगल की एक चीज हो गई कि opposite sides are equal and parallel. दूसरी चीज, इसके ये एंगल 90 डिग्री होते हैं। हमने तो सिर्फ एक ही प्रूव करना था, बट हम एक ही क्यों प्रूव कर रहे हैं, क्योंकि इस एक प्रूव करने से हमारे पास दूसरी चीज जो हमने निकाली वो ऑलरेडी उसको प्रूव कर देते कि ये भी 90 डिग्री होगा।
ठीक है जी। अब चाहे आप इसको उल्टा करके सी और डी के लिए निकालते, वो भी 90 डिग्री प्रूव हो जाते, कोई दिक्कत नहीं। आप ट्रायंगल कौन सा कंसीडर करते, डी सी बी, ये वाला ट्रायंगल आया था, ये वाली साइड आ जाती ना इसमें, ये एंगल आ जाते, वहां से प्रूव कर लेते, कोई बात नहीं, जैसे मर्जी कर लीजिए। एंगल एक मेरे को प्रूव करना था, मैंने कर दिया, मेरे को ये मेरा पैरेललोग्राम मैंने रेक्टेंगल निकाल दिया, ठीक है। चलिए तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू आपका। कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, मैं कई बार कहता हूँ कोई भी चीज होगी। देन इसलिए अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक एंड शेयर कर लीजिएगा, ठीक है जी। एंड जल्दी मिलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के साथ। बारह क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में, आसान नहीं रहेगा आपके लिए करना और मेरे लिए भी करना, ठीक है। चलिए।